जेन स्रोगातियाप का इंडिन डिफेंस फोर्स के एक और ना एपिसोड में डियाडियो का हैपी दिवारी प्रोग्राम फरसे स्टार्ड हो गया है जिसके अनुशार डियाडियो ने 25 जून 2021 को उरिशा के तत पर इंटिगरेटेट टेस्ट रेंज फैसेलिटी चानीपुर में एक मल्टी बेरर रॉकेट लॉंचर से सौदीशी रूप से बिख्षित 120 mm केलिवर रॉकेट के इन्हेंस रेंज बेरियंड का सेक्सेस्पुली टेस्ट किया है यह रॉकेट आर्मी की एप्लिकेशन के लिए डिवलप किये गए हैं जो 40 km तक लक्ष को नेस्ट कर सकते हैं इन्टीगेट टेस्ट रेंज और प्रूफ एंड एक्सपेरिमेंटल इस्टेबलिशमेंट द्वारा तैना टेलीमेट्रिक रेडर और एलेक्ट्रो आप्टिकल ट्रेकिक सिस्टम से रेंज इंस्टुमेंट द्वारा सभी फिलाइट आर्टिकल्स को ट्रेक किया गया है इस rocket system को पुने इस्थित Armament Research and Development Establishment ARDE और High Energy Materials Research Laboratory द्वारा संयुक्त रूप से नाकपर बेस Economics Explosives Limited के Manufacturing Support के साथ डेवलप्ट किया है यह Advanced Rocket System 120 mm Grade Rocket System को पूरी तरस रेपलेश कर देगा अगली खबार के अनुसार इंडियन एरफोस स्पाइक बाम के IR बेरियन्ट को लेगर इंटरेस्ट दिखा रही है स्पाइक Precision Guided Bomb के Manufacturer Israel Base Rafale Advanced Defense System ने स्पाइक 250 ER 9 बेरियन्ट को इंडियन एरफोस को पेस किया था अब जाकर खबाल निकर कर आईए जिसके अनुसार इंडियन एरफोस इस सिस्टम को लेकर इंटरेस्टेड हैं और उन्हाने राफेल सिस्टम से अधिक जानकारी मांगी है जिसमें निकर्ट बाविस में कम से कम स्पाइक 250 ER का डिमोंस्टेशन भी सामिल है राफेल एडवांस मौझूता फाइटर फिरीट के लिए स्पाइक 250 ER को पिछ कर रहा है जिसमें मराश 2,130 MKI और LCA तेज़स सामिल है स्पाइक 250 ER जिसमें एक इंटर्नल फियूल सिस्टम के साथ एक मिनियेचराइस टर्बो जेट एंजन लगा है जो बेपन को कम से कम 150 किलोमीटर की रेंज प्रदान करता है स्पाइक 250 ER अव आटोनोमस एलेक्ट्र अप्टिकल सीन मैचिंग आर्टिफिसल इंटेलिजेंट एलगोरिदम के साथ आता है जो इस ट्राइक से पहले विशिष्ट लक्स विशिष्टाओं के लिए एडवांस आर्टिफिसल इंटेलिजेंट और डीफ लर्निंग तकनीकों का उप्यू करता है इसी बात पर वीडियो को खतम करते हैं वीडियो को लाइक कीजिए सस्क्राइब कीजिए जेहंद